आज की वीडियो में मैं आप सबको नौ ऐसी गाड़ियों के बारे में बताने वाला हूं जो कि अगले दो महीने में लॉन्च हो सकती हैं। इस वीडियो में मैं इन कार्स के price, engine specifications, launch date और हाईलाइटेड फीचर्स के बारे में बताऊंगा। बाकी अगर आप लोग चाहो मैं इनमें से किसी एक कार के ऊपर डेडिकेटेड वीडियो बनाऊं तो आप लोग कमेंट करके मुझे बता सकते हैं। इसी के साथ बिना टाइम वेस्ट किए इस वीडियो को कर लेते हैं स्टार्ट। तो सबसे पहले यानी कि नंबर वन पे है होंडा की C segment mid size SUV Honda HRV. Honda HRV का इंडिया के अंदर हमें प्राइस 22 लाख ऑनवर्ड्स का देखने के लिए मिलेगा। ये एक सी सेगमेंट एसयूवी रहेगी जिसका competition Tata Harrier, MG Hector, Jeep Compass, Hyundai Tucson और किया की तरफ से आने वाली स्पोर्टेज से रहने वाला है। इस गाड़ी के अंदर हमें एक 1.8 लीटर पेट्रोल इंजन के साथ साथ एक 1.6 लीटर टर्बोचार्ज डीजल इंजन ऑफर किया जाएगा। ट्रांसमिशंस में इसके अंदर हमें मैनुअल और सीवीटी गियरबॉक्स देखने के लिए मिलेगा। साथ ही में इस गाड़ी के अंदर हमें ऑल व्हील ड्राइव कॉन्फ़िगरेशन भी देखने के लिए मिलेगी। एचआरवी का एक्सटीरियर लुक देखने में काफी ज्यादा स्मूथ और एरोडायनेमिक बनाया गया है। इंटीरियर में भी सभी तरह के लेटेस्ट फीचर्स गाड़ी के अंदर आते हैं, चाहे वो सनरूफ हो, वेंटिलेटेड सीट्स, बड़ी इंफोटेनमेंट या फिर electronic parking brakes. Honda HRV की इंडिया के अंदर एक्सपेक्टेड लॉन्च डेट नवंबर तक की रहने वाली है। नंबर टू पे है किया की C segment SUV Kia Sportage. Kia Sportage का इंडिया के अंदर प्राइस हमें 25 लैक्स के आसपास का देखने के लिए मिलेगा। इस गाड़ी की डायमेंशन सेल्टॉस से थोड़ी बड़ी रहेंगी। साथ ही में इसके अंदर हमें एक 1.6 लीटर टर्बो पेट्रोल इंजन के साथ साथ 2 litre four cylinder diesel engine offer किया जाएगा। स्पोर्टेज के अंदर भी हमें टू व्हील ड्राइव और फोर व्हील ड्राइव दोनों ही दिए जाएंगे। वहीं ट्रांसमिशंस में इस गाड़ी के अंदर हमें मैनुअल, एएमटी, सीवीटी, डीसीटी और आईएमटी जैसे कई सारे ऑप्शंस देखने के लिए मिलेंगे। किया स्पोर्टेज का एक्सटीरियर डिजाइन काफी ज्यादा अग्रेसिव और शार्प बनाया गया है। इस गाड़ी के इंटीरियर में भी ऐसा कोई फीचर नहीं है जो हमें ना दिया जाता हो। किया स्पोर्टेज की इंडिया के अंदर एक्सपेक्टेड लॉन्च डेट इस फेस्टिव सीजन की रहने वाली है दिवाली के आसपास।
नंबर थ्री पे है Hyundai Creta का फेसलिफ्ट। Hyundai Creta का फेसलिफ्ट इंटरनेशनल मार्केट के अंदर डेब्यू कर चुका है। इसको इंडिया में भी जल्द ही लाया जाएगा। इंडिया में इस गाड़ी का प्राइस हमें ten lakh fifty thousand onwards का देखने के लिए मिलेगा। फेसलिफ्ट के साथ क्रेटा का एक्सटीरियर डिजाइन पूरी तरह से चेंज कर दिया गया है। फ्रंट फेशिया ट्यूसोन इंस्पायर्ड है। रियर की बात करें तो रियर का लाइटिंग सेटअप और बम्पर रीडिजाइन करा गया है। साथ ही में गाड़ी के अंदर नए एलॉय व्हील्स भी डाले गए हैं। क्रेटा फेसलिफ्ट के इंटीरियर में भी हमें कई सारे नए फीचर्स दिए गए हैं, जिनमें से इस गाड़ी का हाईलाइट है इसके अंदर आने वाला advance driver assistance system. Facelift में इस गाड़ी के इंजन स्पेसिफिकेशंस को कंटिन्यू करा गया है, जो कि है 1.5 लीटर पेट्रोल इंजन, 1.5 लीटर डीजल इंजन और टॉप मॉडल में आने वाला 1.4 litre turbocharge petrol engine. Creta facelift की इंडिया के अंदर एक्सपेक्टेड लॉन्च डेट अक्टूबर के अंदर रहने वाली है। नंबर फोर पे है किया सेल्टॉस का फेसलिफ्ट। इस गाड़ी को भी इंटरनेशनली अनवील कर दिया गया है। इंडिया में इसका प्राइस हमें टेन लाख ऑनवर्ड्स का देखने के लिए मिलेगा। सेल्टॉस के फेसलिफ्ट में भी एक्सटीरियर डिजाइन पूरी तरह से चेंज किया गया है। इस गाड़ी का डिजाइन और ज्यादा शार्प और मॉडर्न बनाया गया है। साथ ही में नए एलॉय व्हील्स भी गाड़ी के अंदर हमें दिए गए हैं। फेसलिफ्ट के साथ इस गाड़ी का इंटीरियर यानी कि केबिन भी हमें बिल्कुल फ्रेश देखने के लिए मिलेगा। साथ ही में कई सारे लेटेस्ट फीचर्स, कई सारे रूमर्स के मुताबिक सेल्टॉस फेसलिफ्ट के अंदर हमें पैनोरामिक सनरूफ और एडवांस ड्राइवर असिस्टेंस सिस्टम भी देखने के लिए मिलेगा। इस गाड़ी की इंजन स्पेसिफिकेशन सेम रहेंगी, यानी कि 1.5 लीटर पेट्रोल इंजन, 1.5 लीटर डीजल इंजन और टॉप मॉडल में आने वाला 1.4 litre turbocharge petrol engine. Seltos facelift की इंडिया के अंदर एक्सपेक्टेड लॉन्च डेट नवंबर तक की रहेगी। नंबर फाइव पे है Hyundai Verna का नेक्स्ट जनरेशन। Hyundai Verna का नेक्स्ट जनरेशन इंडिया के अंदर एक्सपेक्टेड है हमें 10 लाख ऑनवर्ड्स के प्राइस रेंज में देखने के लिए मिलेगा। नेक्स्ट जनरेशन के साथ इस गाड़ी के एक्सटीरियर में हमें काफी सारे कॉस्मेटिक अपडेट्स देखने के लिए मिलेंगे। फ्रंट, रियर और साइड फेशिया पूरी तरह से रीडिजाइन करा जाएगा। वरना के नेक्स्ट जनरेशन में हमें कई सारे इंटीरियर फीचर अपडेट्स भी दिए जाएंगे, लेकिन मोस्ट एक्सपेक्टेड गाड़ी के अंदर हमें एडवांस ड्राइवर असिस्टेंस सिस्टम भी देखने के लिए मिलेगा, वही जो हमें क्रेटा के फेसलिफ्ट के अंदर दिया गया है। इस गाड़ी के इंजन स्पेसिफिकेशंस हालांकि सेम रहेंगी, यानी कि 1.5 लीटर पेट्रोल इंजन, 1.5 लीटर डीजल इंजन और टॉप मॉडल में आने वाला 1 litre 3 cylinder turbocharge petrol engine. Verna के नेक्स्ट जनरेशन की इंडिया के अंदर एक्सपेक्टेड लॉन्च डेट अक्टूबर के अंदर रहने वाली है।
नंबर सिक्स पे है मारुति सुजुकी एस क्रॉस का नेक्स्ट जनरेशन। एस क्रॉस का नेक्स्ट जनरेशन भी इंटरनेशनल मार्केट्स के अंदर काफ़ी टाइम पहले आ चुका है। इस गाड़ी का इंडिया के अंदर हमें प्राइस 11 लाख ऑनवर्ड्स का देखने के लिए मिलेगा। जनरेशन अपडेट के साथ एस क्रॉस का एक्सटीरियर पूरी तरह से रीडिजाइन कर दिया गया है। गाड़ी को और ज़्यादा अपराइट और बोल्ड लुक देने की कोशिश की गई है। इंटीरियर में भी काफ़ी सारे फीचर अपडेट्स इंट्रोड्यूस करे गए हैं। हालाँकि इस गाड़ी के अंदर आने वाला इंजन सेम ही है, जो कि है 1.5 litre mild hybrid petrol engine, जो कि हमें 103 bhp की पावर देता है और 138 न्यूटन मीटर का पीक टॉर्क। ट्रांसमिशन ऑप्शंस में गाड़ी के अंदर हमें 5 स्पीड मैनुअल और 6 स्पीड AMT torque converter दिया गया है। एस क्रॉस के नेक्स्ट जनरेशन की इंडिया के अंदर एक्सपेक्टेड लॉन्च डेट नवंबर तक की रहने वाली है। नंबर सेवन पे है रेनॉल्ट की mid size coupe style SUV Renault Arkana. Renault Arkana को इंडिया के अंदर कई बार टेस्टिंग करते हुए स्पाई शॉट करा गया है। इस गाड़ी का इंडिया के अंदर प्राइस हमें 13 लाख ऑनवर्ड्स का देखने के लिए मिलेगा। अरकाना के अंदर हमें एक 1.3 litre hybrid petrol engine offer किया जाएगा, जिसमें कि ट्रांसमिशंस में हमें मैनुअल और डीसीटी गियरबॉक्स देखने के लिए मिलेगा। अरकाना का एक्सटीरियर लुक भी काफ़ी ज़्यादा लाजवाब है। रेनो की सिग्नेचर डिज़ाइन फिलोसॉफी इसके अंदर देखी जा सकती है। इंटीरियर में भी सभी तरह के लेटेस्ट फीचर्स गाड़ी के अंदर हमें देखने के लिए मिलेंगे। वहीं इस गाड़ी का इंडिया के अंदर कंपटीशन सभी मिड साइज एसयूवी से रहेगा। इसकी इंडिया के अंदर एक्सपेक्टेड लॉन्च डेट नवंबर तक की रहने वाली है। नंबर एट पे है टाटा कर्व। टाटा कर्व एक कॉन्सेप्ट के तौर पे हमें पहले ही दिखाई जा चुकी है, लेकिन जब ये गाड़ी लॉन्च होगी तो ये हमें ईवी, पेट्रोल और डीजल तीनों ही ऑप्शंस में देखने के लिए मिलेगी। ईवी में टाटा कर्व का प्राइस हमें 20 लैक्स के आसपास का देखने के लिए मिलेगा। वहीं पेट्रोल और डीजल में इस गाड़ी का प्राइस हमें 10 लाख से लेके 18 लैक्स तक के प्राइस ब्रैकेट में देखने के लिए मिलेगा। ईवी में टाटा कर्व के अंदर हमें एक 40 किलोवाट आवर का लिथियम आयन बैटरी पैक देखने के लिए मिलेगा जिप्ट्रॉन टेक्नोलॉजी के साथ में। ये हमें 400 किलोमीटर से ज़्यादा की रेंज निकाल के देगा, साथ ही में फास्ट चार्ज सपोर्टेड ये रहेगा। इसकी मोटर भी काफ़ी ज़्यादा ज़बरदस्त टॉर्क हमें निकाल के देने वाली है। पेट्रोल में इस गाड़ी के अंदर हमें एक 1.5 लीटर टर्बोचार्ज पेट्रोल इंजन देखने के लिए मिलेगा, जो कि हमें 150 हॉर्स पावर निकाल के देने वाला है। डीजल में टाटा कर्व के अंदर हमें एक 1.5 लीटर टर्बोचार्ज डीजल इंजन दिया जाएगा, जो कि हमें 108 bhp की पावर देता है और 260 न्यूटन मीटर का पीक टॉर्क। ट्रांसमिशंस में गाड़ी के अंदर हमें मैनुअल, एएमटी और डीसीए गियरबॉक्स दिया जाएगा। एक्सटीरियर लुक आप सब स्क्रीन पर देख ही सकते हैं कितनी ज़्यादा ज़बरदस्त है। इंटीरियर में भी कई सारे फीचर अपडेट्स इस गाड़ी के अंदर हमें देखने के लिए मिलेंगे। इस गाड़ी की इंडिया के अंदर एक्सपेक्टेड लॉन्च डेट इस फेस्टिव सीजन की रहने वाली है, यानी कि अक्टूबर के अंदर।
आगे बढ़ते हैं हमारी नेक्स्ट और लास्ट कार की तरफ। तो नंबर नाइन पे है किया कार्निवल का next generation. Next generation Kia Carnival international markets के अंदर काफी लंबे टाइम से सेल हो रही है। इस गाड़ी को जल्द ही इंडिया के अंदर भी लाया जाएगा। इसका प्राइस हमें 26 लाख ऑनवर्ड्स का देखने के लिए मिलेगा और नेक्स्ट जनरेशन के साथ में इस गाड़ी को पूरी तरह से चेंज कर दिया जाएगा। एक्सटीरियर डिजाइन एकदम फ्रेश रहने वाला है, वहीं इंटीरियर में भी हमें भर भर के फीचर अपडेट्स दिए जाएंगे, खास तौर से गाड़ी की सेफ्टी में। इसके इंजन स्पेसिफिकेशन सेम रहेंगे, यानी कि 2.2 litre four cylinder diesel engine, जो कि हमें सिर्फ ऑटोमेटिक ट्रांसमिशन के साथ में देखने के लिए मिलता है। किया कार्निवल के नेक्स्ट जनरेशन की इंडिया के अंदर एक्सपेक्टेड लॉन्च डेट नवंबर तक की रहेगी। तो गाइज यही थी नाइन upcoming cars जो कि एक्सपेक्टेड है आने वाले दो महीने में लॉन्च होंगी। इनमें से किस कार का आपको सबसे ज़्यादा इंतजार है कमेंट करके ज़रूर बताना।